IPL 2022 की सुरुवात 26 मार्च से होने जा रही है आपको बता दे BCCI ने सेडिल जारी कर दिया है पहला ही मुकावला चैन्ने सुपर किंग्स और कोलकाता नाइट राइडर्स के बीच में खिला जाएगा पिछले सीजन में दोनों ही टी में फाइनल तक पहुँची थी जहाँ पर चैन्ने की टीम ने जीत हसिल की थी आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे चैन्ने सुपर किंग्स की बेस्ट प्लेंग लेवन के बारे में जो KKR के खिलाफ मैदान पर नजर आने वाली है वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें आपकी राय में के चैन्ने सुपर किंग्स IPL 2022 में एक बार फिर से खिताब जीत पाएगी आप अपनी राय नीचे कमेंट कर सकते हैं इस वीडियो को लाइक करना ना भूले कोलकाता के खिलाफ होने वाले अपने पहले मुकावले में चैन्ने की टीम काफी मजबूती से मैदान पर उतरेगी आपको बता दें रितुराज गायक बार के साथ रॉबिन उथपपा ओपन कर सकते हैं रसल दीपक चाहर के चोटेल होने के बाद महिंदर सिंग धोनी एक बिदेशी तेज गेंदबाज के साथ मैदान पर उतरेंगे इसी बज़ए से ओपनिंग बलिवाज डैवन कॉनबे को मौका नहीं मिलेगा उनकी जगए रॉबिन उथपपा को ओपन कराया जा सकता है इसके अलावा अगर हम चलने सुपर किंग्स की प्लेइंग लेवन के बारे में बात करें तो रितुराज गायकबाड और रॉबिन उथपपा ओपन करेंगे तो वही नम्मर तीन पर मोई नली खेलते हुए नजर आने वाले हैं नम्मर चार पर अमबाती राइडू नम्मर पांच पर सिवम दुबे को मौकाद दिया जाएगा नम्मर छे पर कप्तान महिंदर सिंग धोनी खुद मैदान पर उतरेंगे नम्मर साथ पर रविंदर जड़ेजा खेलेंगे तो वही नम्मर आठ पर डॉइन ब्रावो खेलते हुए नजर आने वाले हैं नम्मर न पर क्रिस जॉर्डन को मौका दिया जाएगा नम्मर दफ पर एडम मिलने खेलेंगे तो वही नम्मर ग्यारा पर दुसार देश पांडे को सामिल किया जा सकता है चैनली सूपर किंग्स की प्लेंग लेवन काफी मजबूत दिखाई दिखाई दे रही है निश्चे तोर पर धोनी आईपेल 2022 में सांदार प्रदर्शन करना चाहेंगे और खिताब एक बार फिर से जीतना चाहेंगे आपकी राय में चैनली सूपर किंग्स की प्लेंग लेवन क्या होनी चाहिए आप अपनी राय नीचे कमेंट करें चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को स सब्सक्राइब करें